Bureau report, Zee Media.
और इस वक्त Sambit Patra press conference कर रहे हैं, सीधा लेकर आपको चलते हैं, सुनिए।
वास्तविक रूप से इसमें सजा हुआ। जो delhi police की आरटीआई की जवाब 13 मई 2015 को delhi police से यह आरटीआई में मांगा गया कि कितने लोग गिरफ्तार हुए, क्योंकि जो नोडल एजेंसी है कार्यवाही करने की, एफआईआर दर्ज करने की, शिकायत दर्ज करने की, वो तो आप हैं, तो कितने लोग गिरफ्तार हुए, क्या कार्यवाही हुई। तो delhi police का कहना था कि कुल मिलाकर के 1031 पे 282, 282 कॉल्स मात्र आए और 7 केस दर्ज हुए। गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई, मात्र 7 केस दर्ज हुए। जस्ट इमेजिन। आम आदमी पार्टी के प्रवक्ताओं ने, उनके नेताओं ने press conference करके कहा 1,25,000 कॉल्स आई, 152 सस्पेंड हो गए, 35 गिरफ्तार हो गए, भारी जुर्म हो गया था इसलिए 35 गिरफ्तार हो गए। किंतु delhi police ने कहा कुल मिलाकर के 282 कॉल्स आए, डिफरेंस देखिए 1,25,000 और 282, और केवल 7 केस दर्ज हुए, कोई गिरफ्तार नहीं हुआ, कोई 7 केस दर्ज हुए। ठीक उसी प्रकार special CP anti corruption, anti corruption एक विभाग था, उसके जो स्पेशल सीपी थे, स्पेशल सीपी के अनुसार 20 अप्रैल 2015 को उन्होंने कहा कि ये जो 1031 हेल्पलाइन था इसमें मैक्सिमम 451 शिकायतें आईं, 11 मामले दर्ज हुए, 7 से 11 मामले। एजीपी, एसीबी जो एंटी करप्शन ब्यूरो था उनका मानना था कि 11 मामले दर्ज हुए, पुलिस ने कहा 7 मामले दर्ज हुए। बाद में आपको पता है ये जो हेल्पलाइन था 1031 जिसके ऊपर इतना फैनफेयर हुआ था कि पता नहीं Delhi का चेहरा बदल जाएगा, करप्शन आम आदमी के जीवन से समाप्त हो जाएगा, ये बंद हो गया। ये कोविड हेल्पलाइन में परिवर्तित कर दिया गया और अभी भी ये बंद है। आज पंजाब के चीफ मिनिस्टर इसी प्रकार के एक हेल्पलाइन को लेकर वो कहीं ना कहीं पंजाब बदल जाएगा इस प्रकार की राजनीति भी कर रहे हैं। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि उस समय के जो एसीबी अधिकारी थे, ये ऑन रिकॉर्ड है, ये पब्लिक में है, कि उस समय के जो एसीबी अधिकारी थे उन्होंने कहा कि ये जितने भी 1031 पे कॉल आए थे उनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, no record keeping could be done. Why? क्योंकि ये सब Delhi सरकार ने उस समय निजी स्वयंसेवकों को रखा था, निजी मतलब अपने ही जो सिविल सोसाइटी के लोग होते हैं, एनजीओ के लोग होते हैं, उनको रखा था इस काम को करने के लिए। So they were not quite depth, उनको पता नहीं था कि इस प्रकार इस हेल्पलाइन को हैंडल करना है, इसलिए कोई रिकॉर्ड कीपिंग नहीं हुआ है। इसलिए यह बताना संभव नहीं है कि वास्तविक रूप में किसी पे काम हुआ है या नहीं हुआ है।
खोदा पहाड़ निकली चुहिया, एक मुहावरा है। आप सोच के देखिए, इतना कुछ कहा गया था। arvind kejriwal जी किस तरह हाथ ऐसे ऐसे करके press conference करते थे रोज कि हम भ्रष्टाचार समाप्त कर देंगे, आप बिल्कुल डरिएगा मत, मैं बिल्कुल हूं ना, मैं आप फोन करिए, मैं बैठा हूं, सारा भ्रष्टाचार समाप्त हो जाएगा क्योंकि ये हेल्पलाइन ही सब कुछ है। कुछ नहीं हुआ, किसी के खिलाफ केस नहीं हुआ है, कोई जेल नहीं गया है, इतने वर्ष बीत गए। ये जो इनकी रणनीति है, कुछ नहीं करना, केवल जिक्र करना और जिक्र का फिक्र करना, आज उसी विषय में ये press conference है। और बाकी बहुत सारे विषयों को लेकर अभी आदेश गुप्ता जी हमारे Delhi प्रदेश अध्यक्ष आपके सामने रूबरू होंगे। माननीय आदेश जी।
धन्यवाद माननीय sambit patra जी। अभी सभी पत्रकार मित्रों को मेरा।
चलिए आगे बढ़ते एक और बड़ी खबर जान लीजिए। Delhi हिंसा मामले में बांग्लादेशी कनेक्शन अब सामने आया है। जहांगीरपुरी हिंसा पर स्थानीय लोगों का दावा, बांग्लादेशी कनेक्शन भी है यहां पर।
तो देखिए, जहांगीरपुरी हिंसा पर स्थानीय लोगों ने यह दावा किया है कि बांग्लादेशी घुसपैठियों ने हिंसा को अंजाम दिया है। स्थानीय जो लोग हैं वो बार-बार कह रहे हैं जहांगीरपुरी के सी ब्लॉक में बांग्लादेशी रोहिंग्यों का कब्जा है, ये स्थानीय लोग भी बार-बार आरोप लगा रहे हैं। तो जो तस्वीरें आपके सामने कल शाम से आनी शुरू हुई, उसके पीछे बताया जा रहा है कि बांग्लादेशी जो घुसपैठिए हैं और रोहिंग्या वहां पर बस चुके हैं और उन्होंने ही, उन्होंने ही इसे अंजाम दिया है। और वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
फौरन हाजिर होंगे, आप बने रहिए Zee Hindustan के साथ।